Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. <clears throat> तो आज हम यहाँ पर एग्जाम्पलर ऑफ class ट्वेल्थ का जो है मैट्राइसेस का लेकर के आए हैं, जिसे हिंदी में आव्यूह बोलते हैं। ओके, वैसे ज़्यादातर तो स्टूडेंट्स इंग्लिश मीडियम के हमारे साथ जुड़े हुए हैं, फिर भी कोशिश करेंगे कि हिंदी के कुछ वर्ड में लेकर के चल सकूं। और अगर आपको फिर भी नहीं समझ में आता तो आप लोग थोड़ा सा मोबाइल के माध्यम से आप लोग गूगल में सर्च कर लीजिए उनके हिंदी टर्म्स, क्योंकि बच्चों ज़्यादातर पढ़ाई जो है और ज़्यादा बेहतर जो पढ़ाई है वो इंग्लिश माध्यम में एसेसिबल है और उपलब्ध है, इसलिए मैं कहूँगा थोड़ा सा मेहनत इस जगह में कर लीजिए। अदरवाइज़ आपको पढ़ाने में कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा जो है डिफ़िकल्टी बढ़ जाती है हम लोग के लिए, और थोड़ा सा वर्ड बोलते हैं हिंदी के तो उसमें वो थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ओके, एनीवे कोई बात नहीं। तो देखिए हम यहाँ पर कंटिन्यू करने वाले हैं exemplar problem class twelfth matrices का, जिसका हमारा मेन फोकस है C U E T, N D A और थोड़ा सा JEE का पार्ट टच करेंगे। मैं आपको बता दूं यहाँ पर वेरी बेसिक प्रॉब्लम आती है, जैसे कि CUET और NDA में बिल्कुल सिंपल टाइप के जो प्रॉब्लम्स हमारे पास आते हैं उनको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए देर किस बात की, स्टार्ट करते हैं मैट्राइसेस का। ये आपके सामने जो फाइल दिख रहा है ये मैट्राइसेस की एग्जाम्पलर फाइल है। ओके, एग्जाम्पलर प्रॉब्लम है, बहुत सारे इजी क्वेश्चंस होते हैं, कोशिश करेंगे कि फुल स्पीड के साथ इसको हम कंप्लीट करें। ओके, और आप लोग अपने पेन और कॉपी निकाल लीजिए और एक ही क्वेश्चंस जो है आपको मैट्राइसेस का मैं यहाँ पर कराऊंगा, भले ही इंग्लिश में दिया है, मैं हिंदी में भी बोलूँगा, इंग्लिश में भी बोलूँगा और जल्दी जल्दी करेंगे। तो सबसे पहले शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, मतलब कि वन मार्क के क्वेश्चन। तो ये जो है वन मार्क के क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं आपके कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए। तो एक्चुअली अभी हम कॉम्पिटिटिव फोकस कर रहे हैं और वन मार्क के क्वेश्चन फोकस कर रहे हैं, तो इन क्वेश्चन को आप जरूर जरूर लगाइए। देखिए जैसे क्या कह रहा है, if a matrix has 28 element what are the possible order. किसी मैट्रिक्स के 28 एलिमेंट है तो उसके पॉसिबल ऑर्डर लिखिए। तो 28 को आप कितने टाइप से लिख सकते हो? देखो 28 को आप लिख सकते हो कितने टाइप से, ऑर्डर आपको पता है। अगर किसी मैट्रिसेस में m रोज हैं और n कॉलम्स हैं तो उसके पास टोटल एलिमेंट कितने होते हैं, m इंटू एन, और m इंटू एन यहाँ पर कितना दिया गया है, 28। तो मतलब आपको दो रो और कॉलम का मल्टीप्लाई करके 28 लाना है। तो क्या क्या पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो सकता है, तो इसको कुछ इस तरीके से जुगाड़ जमाइए कि m into N equal to कितना लेकर के आना, आपको 28 लेके आना है। तो m into N equals to twenty eight, तो देखिए वन इंटू ट्वेंटी एट भी बनेगा। Okay, so one into twenty eight equals to twenty eight, फिर क्या बनेगा, टू इंटू फोर्टीन बन जाएगा, फिर क्या बनता है, फिर फोर इंटू सेवन बन जाएगा। ओके, और फिर क्या होता है, सेवन इंटू फोर बन जाएगा। तो मतलब टोटल पॉसिबली कितने ऑर्डर हो चुके हैं, चार ऑर्डर। तो यहाँ पर आंसर कितना आएगा, देखिए one into twenty eight, two into four, four into seven, seven into four, fourteen into two, twenty eight. मैंने एक छोड़ दिया कोई सा, देखता हूँ मैं कौन सा छोड़ दिया, वन इंटू एट ट्वेंटी एट, हाँ सो चार तो सीधे हुए, चार उल्टे भी तो बनेंगे ना। हाँ ये देखिए, नहीं तीन सीधे हैं तो तीन उल्टे भी बनेंगे, तो छः बनेंगे। देख लो क्या कह रहा हूँ मैं, वन इंटू ट्वेंटी एट तो है और इसके साथ ही साथ क्या बनेगा, twenty eight into one. Okay, फिर टू इंटू फोर्टीन, तो साथ साथ में क्या बनेगा, फोर्टीन इंटू टू, और फिर फोर इंटू सेवन का बनेगा क्या, seven into four. So so simple question, बहुत ही आराम से हो गया ये अपने पास में। कितना हो गया इसका आंसर, इसका आंसर हो गया। टोटल कितने मैट्राइसेस बनेंगे आपके पास में? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो टोटल आपके पास में ऐसे छः मैट्राइसेस बनेंगे, है ना। What are the possible orders? तो आंसर टोटल आपके पास पॉसिबल ऑर्डर कितने होंगे? छः होंगे। अब अगला कह रहा है कि अगर क्या होगा, अगर कितने ऐसे मैट्राइसेस बनेंगे अगर ऑर्डर आपके पास में जो है, अगर आपके पास में थर्टीन एलिमेंट्स का है, तो थर्टीन एलिमेंट तो आपके पास एक बनेगा वन इंटू थर्टीन और एक बनेगा थर्टीन इंटू वन, तो दो ही ऑर्डर बनेंगे। तो ये आपका आंसर हो गया। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, आप वन मार्क्स उड़ा के ले जाएंगे, सो सिंपल। अगला क्वेश्चन देखिए, ये देखिए ऐसे क्वेश्चन आपके आते हैं CUET के एग्जाम में। ये जैसा पहला क्वेश्चन आपने देखा ना, ये भी, ये भी, ये भी क्वेश्चन किस लेवल का है? ये CUET level का क्वेश्चन है, ठीक है ना। यस, देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर टू है। ये मैट्राइसेस में कह रहा है कि इसकी ऑर्डर बताओ, तो बहुत ही सिंपल है, तीन थ्री क्रॉस थ्री का इसका ऑर्डर है। ओके, इसका ऑर्डर थ्री क्रॉस थ्री है। Number of element so simple है, नंबर ऑफ एलिमेंट कितने होंगे? थ्री थ्री ज़ा नाइन होंगे, क्योंकि ऑर्डर को मल्टीप्लाई कर दो तो क्या आते हैं, नंबर ऑफ एलिमेंट नाइन हो जाएंगे। इसके बाद एलिमेंट ए टू थ्री यानी कि second row third column, second row ये है, थर्ड कॉलम का एलिमेंट ये है, तो इसका सेकेंड रो थर्ड कॉलम का एलिमेंट ये आ गया। थर्ड रो फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट कौन सा होगा? ये थर्ड रो है, ये फर्स्ट कॉलम है, तो ये एलिमेंट होगा। And first row second column का एलिमेंट बताना आपको, तो फर्स्ट रो सेकंड कॉलम का ये फर्स्ट रो है और इसकी सेकंड कॉलम ये सेकंड वाली आएगी, तो इसका फर्स्ट रो का सेकंड कॉलम का एलिमेंट क्या होगा? वन होगा। तो आप बहुत आराम से पहचान सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। आपने क्लास ट्वेल्थ में ऐसे ढेरों क्वेश्चन लगाए हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला है कंस्ट्रक्ट करना इन मैट्राइसेस को, तो बहुत ही सिंपल है। ए टू क्रॉस टू मतलब टोटल चार एलिमेंट होते हैं, ये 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 ये, इसकी पोजीशन क्या होती है? ए वन वन, तो आई की जगह वन रख दो, जे की जगह वन रख दो, ओके, और आप मैट्रिक्स को कंस्ट्रक्ट करते जाओ बहुत आराम से। आप जिस तरीके से दिया गया आपके सामने यहाँ पर शीट में, इस तरीके से आप मैट्रिक्स को कंस्ट्रक्ट कर लो और आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। फिर आपको क्या बनाना है, यस ये तो पहला हो चुका है, तो आपने बना लिया क्या, A I J two cross two का आपने मैट्रिसेस बना लिया, ठीक है ना। यस यस, दूसरा क्वेश्चन ये भी दिया है, तो इसका सोल्यूशन है, देखो ये मॉडुलस लगा है, क्या लगा, मॉडुलस लगा है, तो मैं थोड़ा समझा देता हूँ। जैसे ए वन वन आपको बोला गया तो क्या करोगे, minus two into one minus two plus three into one हो गया थ्री, और तीन में से दो गया कितना आ गया एक, तो एक का मैग्नीट्यूड कितना आएगा, एक आएगा भाई साहब। तो यहाँ पर एक का मैग्नीट्यूड कितना आ जाएगा, एक। तो देखो फर्स्ट एलिमेंट का आपका मैग्नीट्यूड कितना आ गया, वन आ चुका है। तो ये मैट्राइसेस आपको बनाना है, थोड़ी सी गलती यहाँ पर, ये बॉक्स लगाइए जरूर, क्योंकि अगर आप बॉक्स नहीं लगाते हैं तो वो किसको शो करेगा, वो डिटर्मिनेंट यानी कि सारणी को शो करेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, कंस्ट्रक्ट है थ्री क्रॉस टू मैट्रिक्स, तीन रो और दो कॉलम, मतलब कि टोटल छः एलिमेंट हो गए, तीन रो हैं और दो कॉलम है, ठीक है ना। मतलब आपके पास जो मैट्रिक्स बनने वाला कुछ इस तरीके का बनने वाला है, A one one, A one two, A two one, A two two और A three one, ए थ्री टू। देख लो ध्यान से, तीन रो हैं और दो कॉलम है। तो करना क्या आपको, यहाँ पर आपके पास जो एलिमेंट है A I J equal to E की power I X equal to sine, sorry यहाँ पे कुछ मिस्टेक हुई है या मल्टीप्लाई है यहाँ पे, ई की पावर ए आई जे जो एलिमेंट है आपके पास में वो क्या है, ई की power I X into sine J X. अब आपको इस एलिमेंट को देख करके पूरा का पूरा मैट्रिक्स डिजाइन करना है। सो सिंपल बच्चों, इस मैट्रिक्स को डिजाइन करना बहुत ही आसान है। ई की पावर आई एक्स है तो आप आई की जगह वन रख दो, क्योंकि फर्स्ट एलिमेंट के लिए हम खेल रहे हैं ए वन वन, तो ए वन वन कितना आएगा, आई की जगह पे वन, जे की जगह पे वन, तो क्या आ जाएगा ई की पावर वन एक्स यानी कि एक्स और साइन एक्स हो गया। तो पहला एलिमेंट कितना आ गया, ई की power x sine x, but put करते जाइए, आंसर निकालते जाइए, ये आपका ई की power x into sine x, इस तरीके का मैट्रिक्स। दूसरा, तीसरा, चौथा, यहाँ पे क्या करना आपको, देखो अगला एलिमेंट क्या है A one two. A one two कैसे करोगे, मतलब आई की जगह पे वन और जे की जगह पे टू, तो ई की पावर वन एक्स नहीं आएगा, हाँ वन एक्स ही आएगा क्योंकि आई की जगह पे वन है, और साइन जी एक्स यानी कि कितना हो गया, टू एक्स हो गया। बस, तो इस एलिमेंट को डिज़ाइन करके आप यहाँ पे पुट कर दो, ये आपका आंसर हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखो, find A and B, equality का कंसेप्ट है, दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर दो, ए और बी की वैल्यू आ जाएगी। बहुत ही बच्चों वाला क्वेश्चन है। इक्वालिटी के लिए क्या रूल चलता है, ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन आते हैं CUET में, ऐसे ही क्वेश्चन आपको देखेंगे बिल्कुल। ओके, CUET की स्पेशली हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, जो CUET का लेवल है ना वो थोड़ा सा NDA के लेवल से छोटा होता है, है ना। मतलब CUET के क्वेश्चन जो होंगे NDA से हल्के से छोटे होंगे बस। मतलब मान लो कि NDA के क्वेश्चन की डिफिकल्टी को अगर आप टेन कह दो तो CUET की डिफिकल्टी को आप क्या कह दो, फाइव कह दो, ये है, है ना। थोड़ी सी डिफिकल्टी आपकी इसमें कम रहती है, ठीक है ना। चलिए, और बाकी भी जो एग्जामिनेशन है उनमें भी ये काम में आते हैं, बहुत सारे एग्जामिनेशंस होते हैं जिसमें आप ये जो मैट्राइसेस के कंसेप्ट इस तरीके के क्वेश्चंस कर सकते हो। चलो आओ देखते हैं। तो आपको करना क्या है, अगर दोनों मैट्राइसेस इक्वल हैं तो उनके जो संगत अवयव होते हैं यानी कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो बस इक्वल करके वैल्यूज़ निकाल लो। ये रखी हुई है वैल्यूज़, आप लोग देख करके इसको कॉपी में सॉल्व कर लो। आंसर क्या आ गया, A equal to two and B equal to two, ठीक है ना, equal to two and B equal to two. Option से भी कर सकते हो। ऑप्शन से क्या करोगे, यहाँ पे ए की वैल्यू टू डाल देना। तो देखो जैसे ए की वैल्यू टू डालोगे तो टू प्लस फोर कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। और यहाँ से ए की वैल्यू टू डालोगे तो टू टू ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर प्लस टू कितना हो गया, सिक्स हो गया। तो ऑप्शन से भी आप रिवर्स में चेक कर सकते हो कि क्वेश्चन आपका सही है कि गलत है। अगला क्वेश्चन देखो, if possible find the sum of the matrices A and B. इसका सम फाइंड करना बहुत ईजी काम है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सम फाइंड करना। बट देखो भाई साहब, इसकी ऑर्डर कितनी है, टू क्रॉस टू, और इसकी ऑर्डर कितनी है, इसकी ऑर्डर है टू क्रॉस थ्री। आपको पता है कि डिफरेंट कभी ऑर्डर के सम नहीं होते हैं, मतलब इनका ऑर्डर का सम क्या आएगा, not possible. इसका आंसर क्या आएगा, not possible. तो आंसर एक दिया होगा नन ऑफ these, तो वहाँ पे आप नन ऑफ these कर दीजिएगा। सो सिंपल। ये देखिए इसमें ही बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन आपके बोर्ड्स में भी आपने करा है। ओके, ये x प्लस वाई जोड़ दो, two x minus three y कर दो, एंड then इसके बाद matrix Z such that x plus y plus z equal to zero. तो x और y प्लस जेड को जीरो के इक्वल दिखा दो और उसको आपको क्या करना है, सॉल्व करना है।
तो आपका जो है बड़े आराम से ये भी आप सॉल्व कर सकते हो। X plus y plus z equal to zero कर लो, ये बड़े आराम से आपका सॉल्व होकर के आ जाएगा। चलिए ठीक है ना, तो z की वैल्यू आपने यहाँ से निकाल ली है। आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, find the non zero value of x satisfying. तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्या करना आपको, सबसे पहले इसको सॉल्व करके इक्वेशन बना लो और इक्वेशन बनाने के बाद इसके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट लेकर के क्या कर दो, सॉल्व कर दो। तो ये तो इक्वल हो गया, कुछ होने वाला नहीं है। ओके, इससे सॉल्व हो जाएगा ये, है ना। तो two x plus ten x यानी कि एट एक्स इक्वल टू कितना हो गया, टू सॉरी ट्वेल्व एक्स हो गया ना। Two x plus ten x कितना हो गया, twelve x equal to forty eight, तो एक्स इक्वल टू कितना हो गया, चार आ जाएगा। ठीक है, ये एक्स इक्वल टू फोर आ चुका है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि शो करो। हाँ ये देखो, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है यार, ये भयंकर एग्जाम में आया हुआ है, बहुत ज़्यादा गजब वाला एकदम। तो a plus b a minus b, आप लोग को लगता होगा ये क्या होता है, ये a square minus b square होता है। भाई ये होता तो a square minus b square, but कब होता है, जब ये रियल नंबर के केस में होता है, है ना। और मैट्राइसेस की एक अलग दुनिया है बच्चों, तो मैट्राइसेस के केस में ये फॉर्मूला नहीं लगता है। मैट्राइसेस के केस में फॉर्मूला लगता है a square plus a b, okay sorry minus a b, a square minus a b minus b a, okay, और माइनस का बी स्क्वायर। तो ये याद रखना, ये लगता है formula a plus b a minus b, ये नहीं होता है। तो शो करना है तो दो एग्जाम्पल दिए गए हैं, इनको लेकर के आपने ए, ए प्लस बी निकाल लिया, ओके, और ए माइनस बी निकाल लिया। अब इसके बाद में क्या किया, दोनों का मल्टीप्लाई कर दिया। इधर पे देखिए दोनों इक्वल नहीं आ रहे हैं, मतलब a plus b into a minus b जो होता है a square minus b square नहीं हुआ करता है। तो मैट्राइसेस के केस में बता दूं मैं आपको कि a plus b into a minus b जो हुआ करता है वो कितना होता है, ए स्क्वायर होता है माइनस बी स्क्वायर होता है, ओके, और फिर कितना होता है a into minus b, minus का ए बी और प्लस का बी ए, माइनस का ए बी, ओके, और प्लस का बी ए, ये हुआ करता है, ओके, माइनस का ए बी प्लस का बी ए। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। यहाँ पर थोड़ी सी मुझसे मिस्टेक हुई है, मैंने दोनों माइनस कर दिए, नहीं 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 नहीं, दोनों माइनस नहीं होंगे। A minus b into a plus b equal to a square हो गया, माइनस का, देखो अब थोड़ा सा इसको ऐसे कर लो, आप लिख करके करोगे तो ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा, है ना। जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है, मैं खुद ही जल्दबाजी कर रहा हूँ, तो मैं इस चीज़ को खंडित करता हूँ, आप इसको ऐसे करो आराम से। कैसे करोगे, देखो यहाँ पे देखो आपके पास पहला क्या है, ए प्लस बी है, और दूसरा क्या है, ए माइनस बी है। देखो मैट्रिक्स में ऑर्डर का ख्याल रखना बहुत ज़्यादा, जो पहले आए वो पहले रहेगा, जो बाद में आए वो बाद में रहेगा। तो सबसे पहले ए अटैक करेगा किसके ऊपर, तो ए अटैक करेगा किसके ऊपर, ए माइनस बी के ऊपर। फिर कौन है, फिर प्लस बी है, प्लस बी अटैक करेगा किसके ऊपर, ए माइनस बी के ऊपर। ऐसे लिखा जाता है मैट्रिक्स में बहुत आराम से, है ना। तो a square minus a b और प्लस का कितना हो गया बी ए और माइनस का बी स्क्वायर। अब बिल्कुल सही बन चुका है। तो आपको कभी भी बोले कि ए प्लस बी और ए माइनस बी होता क्या है, तो आप दो मिनट आराम से वक्त दे करके ऐसे सॉल्व करो, a square plus b square minus a b और प्लस का कितना हो गया बी ए, ऐसे सॉल्व कर दो, आंसर आपका आ जाएगा। ये हो गया आंसर आपका, डन ना, बहुत बढ़िया, शानदार, एकदम बेहतरीन। तो ये आपने देखो सॉल्व कर लिया है।
है ना, ये इसने सॉल्व कर दिया, ठीक है ना। और आपको दिखा दिया है कि A square A plus B A minus B जो है A square minus B square के इक्वल नहीं होता है, ये दोनों इक्वल नहीं आ रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखो, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन से रिलेटेड है। कह रहा कि find the value of x if x one into x into one this and this equal to zero. भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मैं कहूँगा बहुत गजब क्वेश्चन, और NDA वालों का ये फेवरेट क्वेश्चन है, है ना। NDA का ये बहुत ही रिकमेंडेड क्वेश्चन है, बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है। तो करना क्या है, पहले आपको इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है। ये देखो इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लिया और फिर इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है। तो आपके पास x में एक एक्सप्रेशन आ जाएगी और उसको सॉल्व करके पास में x की आपकी वैल्यू आ जाएगी। तो मैं क्वेश्चन कहूँगा ये क्वेश्चन आप जरूर करके जाओ, जरूर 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 जरूर, बहुत ही गजब वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो देखो इसमें क्या है, इसमें ऑर्डर जो इसका कितना बन रहा है आपके पास में, ये ऑर्डर इसके पास में जो आपके पास में one into two into one two three, मतलब वन क्रॉस थ्री का ऑर्डर है। देखो मजे की बात क्या है, पहला जो मैट्राइसेस है उसकी ऑर्डर कितनी, वन क्रॉस थ्री, और दूसरा कितना है थ्री क्रॉस थ्री। ओके, तो जब आप इसको मल्टीप्लाई कर दो तो ये वैलिड हो गया। आपके पास जो ऑर्डर आएगा वो कितना होगा, वन क्रॉस थ्री, और वन क्रॉस थ्री को फिर आपको किससे मल्टीप्लाई करना है, थ्री क्रॉस वन से। तो थ्री क्रॉस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री थ्री भी वैलिड हो गया, आंसर कितना आ गया वन क्रॉस वन। मतलब आपका जो आंसर आएगा वो सीधे एक एलिमेंट आएगा, ये आ चुका है वो एलिमेंट, ये ये वो एलिमेंट आ चुका है और फिर आपने इसको ज़ीरो के इक्वल कर दिया। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही आराम से क्वेश्चन है। आपका जो ट्वेल्थ बच्चे कर चुके हैं वही कर पाएंगे इतने कंसेप्ट से, तो आप लोग कर लो, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है शो that की इज इक्वल टू जीरो, कह रहा है कि शो करो, तो कुछ नहीं है, ए स्क्वायर निकाल लो, three A seven I put कर दो, इक्वल टू जीरो आ जाएगा, बहुत चिंता की बात नहीं है, पुट पुट करके आंसर आ गया जीरो। अब इसके बाद कह रहा है ए इनवर्स फाइंड करो, तो ए इनवर्स फाइंड करने के लिए आपको बड़ी मेथड नहीं लगाना, जब ये एक्सप्रेशन आपके साथ में है तो क्या करना है, ए इनवर्स का लेफ्ट में और ए इनवर्स का राइट में आपको प्री मल्टीप्लिकेशन, प्री यानी पहले मल्टीप्लाई कर दो और ए इनवर्स की वैल्यू दाएं बाएं कर लो और आपके पास में आंसर आ जाएगा, ये आ गई आपकी वैल्यू, ठीक है ना। इस तरीके से आपने क्या निकाल ली, इसकी वैल्यू निकाल ली। So simple concept, so simple question. चलिए अब इसके बाद बात करते हैं अगला, find the matrix satisfying the matrix equation. आपको एक मैट्रिक्स निकालना है जिसकी आपको ये जिसकी मैट्रिक्स इक्वेशन आपको ये दी गई है। देखो तीन मैट्रिसेस आपके सामने दिए गए हैं, तीन मैट्रिसेस, एक ये दिया गया है, एक ये दिया गया है और बीच में ये एक घुसा हुआ है और इक्वल टू कितना आ रहा है, ये आ रहा है। और आपको अब जो है ये जो क्वेश्चन है आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। ये क्वेश्चन है थोड़ा NDA का या उससे थोड़ी हाई कैटेगरी का, इसको मैं कह देता हूँ HOTS, higher order thinking skill, थोड़ा सा और इसमें आपको भेजा लगाना पड़ेगा, ठीक है ना। ऊपर के सारे क्वेश्चन अब तक सारे क्लियर हैं, I hope so कि पूरा पूरा आपको समझ में आ रहा होगा, बढ़िया मजे में एकदम बेहतरीन। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको कैसे करेंगे। देखो भाई साहब, सबसे पहले आप ये समझो कि हो क्या रहा, मामला क्या है। मामला ये देखो, ये पहला वाला जो बैठा है ये भी टू क्रॉस टू का है और आंसर में जो आ रहा है ये भी क्या है, टू क्रॉस टू का है। अब एक चीज़ समझो कि जब आप कई सारे मल्टीप्लाई मैट्रिक्स कर रहे हो, ओके, तो फाइनली मतलब मालूम किससे होता है? फाइनली मतलब होता है शुरू के ऑर्डर से और लास्ट के ऑर्डर से। बहुत मस्त वाली बात बताई मैंने आपको कि आपको केवल शुरू के और लास्ट के ऑर्डर से मतलब होता है। मतलब आपको आंसर में क्या आ रहा है, देखो टू क्रॉस टू आ रहा है, मतलब बीच में जो मैट्रिक्स घुसेंगे वो भी कितने के होंगे, टू क्रॉस टू के ही होंगे। तो यहाँ से ये लॉजिक पता चल चुका है कि जो ए होगा वो टू क्रॉस टू का कोई अननोन टाइप का, अज्ञात टाइप का मैट्रिक्स होगा, ए बी सी डी, है ना। तो ए आपको क्या ले लेना है, टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स ले लेना है। तो ये आपने ए मान लिया और इसको बीच में आपने लगा दिया, और बीच में लगाने के बाद पहले दो को सॉल्व कर लो, दो के साथ तीसरा बढ़ा दो, एक मैट्रिक्स इक्वेशन बना लो। ये देखो भाई साहब, ये मैट्रिक्स इक्वेशन बन चुकी है खतरनाक सी। क्या है, ए है, बी है, सी है, डी है। ओहो, चार वेरिएबल हैं भाई साहब, पूरी मेहनत तेल निकाल लिया जाएगा। इसका मतलब जो है, ये क्वेश्चन मैंने NDA तो लिख दिया, बट ऐसा क्वेश्चन अगर कभी आता है एग्जाम में, इसका मतलब आप उस क्वेश्चन को बाई ऑप्शन चेक करो। किससे चेक करोगे? By option. कभी भी उस क्वेश्चन को जो है आप खुद सॉल्व नहीं करोगे। तो जैसे यहाँ तक आप चार इक्वेशन बना लोगे, अब चार इक्वेशन के बाद आपके पास जो ऑप्शन में ए बी सी डी की वैल्यू दी गई है उनको डाल डाल करके आप चेक करते जाओ, जो वैल्यू चारों इक्वेशन को, इसको, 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 चारों को सेटिस्फाई कर दे, वही आपका आंसर होगी। वही क्या होगी आपका आंसर। नहीं तो इतना बड़ा करोगे तो बाबा हो जाओगे, ठीक है ना। मैं भी बाबा, तुम भी बाबा। तो भाई साहब ऐसा नहीं करना आप लोग को। आप लोग को क्या करना है, आप लोग को ना सीधे सीधे क्या करना है, इक्वेशन बनाने के बाद जो आपको ऑप्शंस दिए गए हैं उन ऑप्शन से आपको वैल्यू मैच करानी है। उन ऑप्शन से आपको क्या मैच करानी है, वैल्यू मैच करानी है, और बढ़िया से आपको देखना है कि क्या कौन सी वैल्यू मैच कर रही है। जो वैल्यू मैच कर गई वही आपका आंसर होगा। बाकी बहुत बड़ी प्रोसेस दी गई है, ऐसा कुछ इतनी मेहनत आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम में नहीं करनी है। हाँ, अगर सब्जेक्टिव आता है तो आपको चार वेरिएबल का इक्वेशन सॉल्व करना पड़ेगा। पहले एक को एलिमिनेट करोगे तो तीन में आएगा, फिर तीन के बाद दो में आएगा, दो के बाद एक में आएगा। बहुत बड़ी मेथड है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, फाइंड ए। देखो भाई मजेदार क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन। क्या कह रहा है, इसका कहना है कि आपके पास ये मैट्राइसेस है। अब इस, इस मैट्राइसेस का ऑर्डर देखो कितना है, एक तीन रो है, एक कॉलम है, मतलब थ्री क्रॉस वन। अब कह रहा थ्री क्रॉस वन के साथ ए का गुणा करोगे, ए के गुणे की ऑर्डर मेरे को पता नहीं, मैं मान लेता हूँ एम क्रॉस एन, और आंसर करने पर कितना आ रहा है, थ्री क्रॉस थ्री आ रहा है। तो मजे की बात देखो, सबसे पहले वैलिड होना चाहिए, तो वैलिड होने के लिए क्या होना चाहिए, ये चीज़ होनी चाहिए, मतलब एम की वैल्यू कितनी हो गई वन, और ओके फिर आंसर कितना आ रहा है देखो three cross three, three cross three. तो ये जो होती है ये आंसर हुआ करता है, ये जो मैट्राइसेस फाइनली बनता है ये क्या होता है, उसका आंसर होता है थ्री क्रॉस थ्री का, ठीक है ना। तो ये जो होता है ये थ्री क्रॉस थ्री होता है। ओके, तो थ्री क्रॉस थ्री होनी चाहिए। तो साफ साफ दिख रहा है कि एन का वैल्यू कितना होगा, क्योंकि जो आंसर बनेगा वो देखो कितना, सॉरी मैंने थ्री क्रॉस थ्री लिख दिया, यहाँ पे थ्री क्रॉस एन होगा जो आंसर बनेगा। और थ्री क्रॉस एन किसके इक्वल आ रहा है, थ्री क्रॉस थ्री के, मतलब यहाँ पे एन इक्वल टू कितना आएगा थ्री, मतलब आपको जो मैट्राइसेस लेना है उसमें एक रो और तीन कॉलम, एक रो और तीन कॉलम, मतलब मैट्राइसेस आपका इस तरीके का एक्स वाई जेड, गलत लिख दिया, एक रो है ना तो एक्स वाई जेड, ये होगा मैट्राइसेस। ये देखो बैठा हुआ है, वन रो और थ्री कॉलम का मैट्राइसेस क्या करेगा, इस मल्टीप्लिकेशन को सपोर्ट करेगा, सपोर्ट करवा दो, आंसर कर दो, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। ये देखो हो गया।
ठीक है ना। अब इसके बाद आप इसको सॉल्व कर लो, मल्टीप्लाई में कुछ नहीं है, आपने ट्वेल्थ क्लास की हुई है, सबको बन जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। चलो अगला क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ए इतना है और बी इतना है, तो वेरीफाई करो कि बी ए का whole square is not equal to B square A square. हाँ, बहुत बढ़िया प्रॉपर्टी आपको बता दूं मैं, ये बी ए का whole square is not equal to B square A square. चलिए तो देखिए इस क्वेश्चन को हमको प्रूव करना है कि शो करना है कि यहाँ पे जो पार्ट हमें दिया गया उसको हमको शो करना है। तो सबसे पहले देखो बी ए का होल स्क्वायर, तो बी की ऑर्डर कितनी है आपके पास, बी की ऑर्डर आपके पास में टू क्रॉस थ्री, और इसकी ऑर्डर कितनी है आपके पास में, इसकी ऑर्डर है three cross two. Okay, three cross two है। आपने इसका मल्टीप्लाई कर लिया, बिल्कुल हो जाएगा, मल्टीप्लाई वैलिड है, और मल्टीप्लाई होने के बाद क्या आएगा, टू क्रॉस टू का मैट्रिसेस आ जाएगा, ठीक ना, टू क्रॉस टू। अब देखो into B square into A square, अब देखो यहाँ पे बी स्क्वायर हो ही नहीं सकता भाई, इस केवल स्क्वायर किसका वैलिड होता है, स्क्वायर आप किस मैट्रिसेस का निकाल सकते हो, स्क्वायर आप केवल स्क्वायर मैट्रिसेस का ही निकाल सकते हो, इसका स्क्वायर आप नहीं निकाल सकते हो। कैसे नहीं निकाल सकते हो, देखो बी है ना, बी का ऑर्डर कितना है, टू क्रॉस थ्री है, तो two cross three multiply by two cross three, तो ये देखो ये कभी भी वैलिड नहीं होगा, मतलब आप इसका स्क्वायर नहीं निकाल सकते हो, क्योंकि यहाँ पर ये वैलिडिटी इसको मिल ही नहीं रही है। तो इसका मतलब ये आंखों से समझ में आ रहा है कि कभी इक्वल नहीं होगा। यदि मतलब कॉम्पिटेटिव क्वेश्चन में आ जाए कि क्या ये किसके इक्वल होगा, इसके इक्वल होगा, नेवर, बिल्कुल इक्वल हो ही नहीं सकता है। तो यहाँ पर क्या साबित हो गया हमारा कि बी ए का जो होल स्क्वायर है is not equal to B square into A square. बाकी डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है, आपको करने का तरीका देखिए दिया गया, सबसे पहले बी ए निकाल लिया, फिर यहाँ पर बी ए का स्क्वायर निकाल लिया, और जैसे बी स्क्वायर की बारी आई तो यहाँ पर देखिए लिख दिया है कि so B square is not possible, B square यहाँ पर संभव नहीं है, because क्यों, क्योंकि बी स्क्वायर एक स्क्वायर मैट्रिक्स यानी कि वर्ग आव्यूह नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, if possible to find find the value of B A and A B. Okay, तो बी ए और ए बी की वैल्यू हमको निकालनी। तो देखो बी ए ए बी, तो दोनों का ऑर्डर देख लो, ए का ऑर्डर कितना अपने पास में, ओ ए का ऑर्डर है टू क्रॉस थ्री और बी का ऑर्डर कितना है अपने पास में थ्री क्रॉस टू। तो पहले मैं देखता हूँ ए बी, तो ए के लिए क्या रखो पहले टू इंटू थ्री और फिर बी के लिए क्या रख दो इंटू थ्री इंटू टू। तो देखो ध्यान से ये वैलिड हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब अब मतलब ये मैंने क्या कर दिया, ये मैंने ए इंटू बी की बात कर ली, अब मैं बी इंटू ए की बात कर रहा हूँ। देखो ध्यान से, तो बी इंटू ए, तो पहले बी का ऑर्डर कितना है थ्री क्रॉस टू और फिर ए का ऑर्डर कितना है टू क्रॉस थ्री, तो ये दोनों ही वैलिड हैं, यहाँ पे बी ए भी वैलिड है और ए बी भी वैलिड है। तो पहले यहाँ पर देखिए सोल्यूशन में क्या निकाल लिया गया है, ए बी निकाल लिया गया है और इसके बाद में क्या निकाल लिया गया है, बी ए निकाल लिया गया है। ओके, और ध्यान से देखो जो ए बी आ रहा है वो बी ए के इक्वल नहीं है, ए बी जो आ रहा है वो बी ए के इक्वल नहीं है, मतलब A B is not equal to B A. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, so by an example that is for not A is not equal to zero, B is not equal to zero, A B equal to zero. तो इस तरीके का कोई भी एग्जाम्पल जिसमें आप क्या करो, आप ये तो दो कॉलम जीरो ले लो और बाकी ये दो नॉन जीरो ले लो, जैसे माइनस फोर टू ले लिया, और दूसरा मल्टीप्लाई में आप यहाँ के दोनों आप नॉन जीरो ले लो थ्री फाइव और यहाँ के दोनों आप जीरो ले लो, इसका मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो आ जाएगा। मतलब अगर A not equal to zero है, B not equal to zero है, उसके बाद भी ए इंटू बी का प्रोडक्ट जो होता है क्या होता है, जीरो के इक्वल होता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है और एग्जाम में आया करती है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, ये एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। चलो अगला देखते हैं।
अगला क्वेश्चन भी प्रूविंग टाइप का क्वेश्चन है। सेवनटीन ए इक्वल टू इतना, बी इक्वल टू इतना, then is A B dash equal to B dash A dash, A B dash equal to B dash into A dash. तो ये प्रॉपर्टी हुआ करती है और बिल्कुल सही बात है, होता भी है कि ए बी का whole transpose equal to B transpose into A transpose. तो आपको इसको वेरीफाई भी करना है और ये वास्तव में हो भी जाएगा। यस, ये देखिए, तो ए बी का होल ट्रांसपोज कितना आया था, इतना आया था, और बी ट्रांसपोज कितना आया था, इतना आया था। तो बिल्कुल वेरीफाई हो जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगला क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, बहुत सारे बच्चों ने ट्वेल्थ क्लास में किया होगा, एकदम ईजी टाइप का पंटर क्वेश्चन है। कर लोगे आप लोग, देख लो इसको बड़े आराम से, कोई इसमें मुझे कुछ बताने की बात नहीं है, आराम आराम से कॉपी में आप लोग करते जाओ, ठीक है ना। हमारा टारगेट यहाँ पर फुल स्पीड में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करने हैं। चलो अगला क्वेश्चन भी बहुत सिंपल है, two x plus three y, three x plus two y है, इक्वेशंस दिए गए हैं, आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो ये भी बहुत ईजी वाला क्वेश्चन है, आप इसको बड़े आराम से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है ना। दो इक्वेशन बना लो और दो इक्वेशन के बाद अपने पर एक बार इसमें जैसे कि इसमें किया है अलग तरीके से, आप जैसा चाहो आप एलिमिनेशन कर दो या विलोपन विधि करते हैं कहते हैं जिसको, इसमें जोड़ करके घटा करके दोनों बना दिया x minus y x plus y, फिर उसके बाद आप हल कर दो। तो ये आपके ऊपर है कि आप इसको कैसे सॉल्व करते हो, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि a equal to three five and b equal to seven three, then find a non zero matrix such that A C equal to B C. देखो भाई साहब क्या कह रहा है, A C equal to B C आपको होना चाहिए, ठीक है ना। A C equal to B C मतलब क्या कर रहा है कि आप प्रोडक्ट कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो, प्रोडक्ट कर रहे हो, है ना, प्रोडक्ट कर रहे हो। देखो क्या हो रहा है, प्रोडक्ट कर रहे हो, आपके पास ए कितना है, ए आपके पास में है वन क्रॉस टू, ओके, ए आपके पास में कितना वन क्रॉस टू, और आपके मल्टीप्लाई करने के बाद A C equal to B C, C आपके पास कोई ऐसा मैट्राइसेस है, सी आपने मैट्राइसेस ले लिया है, है ना, कि आपको ऐसा मैट्रिक्स लेना है, यहाँ पे आपको दूसरा मैट्रिक्स क्या लेना है सी, जिससे कि क्या रूल हो रहा है कि ए सी इक्वल टू आपको क्या मिल जाए, बी सी मिल जाए। A C equal to B C मतलब ए के साथ सी का प्रोडक्ट करोगे और बी के साथ सी का प्रोडक्ट करोगे, वो दोनों क्या होने चाहिए, इक्वल। ओके, ये जो क्वेश्चन है मैं कहूँगा ये क्वेश्चन जो है JEE लेवल का है, क्योंकि इसमें थिंकिंग बड़ी गजब की लगी हुई है, हॉट्स वाली थिंकिंग लगी हुई है, बस ये क्वेश्चन उस लेवल का है। तो A C equal to B C, देखो बी का जो ऑर्डर है वो भी कितना है, वन क्रॉस टू है। ओके, अब सी का ऑर्डर आपको लेना है, तो ये तो पक्का पता है कि प्रोडक्ट होने के लिए यहाँ पे टू होगा, और यहाँ पे क्या हो सकता है, वन भी हो सकता है, यहाँ पे टू भी हो सकता है, यहाँ पे थ्री हो सकता है। मतलब जो सी मैट्राइसेस बनेगा आपके पास वो अलग अलग मैट्राइसेस बनेंगे, या तो टू क्रॉस वन का बनेगा, या टू क्रॉस टू का बनेगा, या टू क्रॉस थ्री का बनेगा। सी का कोई एक आंसर नहीं आएगा, सी के ढेरों आंसर आपके आने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं टू क्रॉस वन लेकर के देख लेता हूँ। तो टू क्रॉस वन मतलब दो रो एक कॉलम, यानी एक्स वाई, ये मैट्रिसेस लेके मैंने सॉल्व किया, और मैंने मैट्रिसेस लेकर के सॉल्व करने पर मैंने पहले ए सी बनाया, फिर मैंने बी सी बनाया और फिर दोनों इक्वेशन को सॉल्व किया मैंने, देखिए। यस, तो मेरे पास एक रिलेशन आ चुकी है क्या, y equal to two x, y equal to two x. तो आपके पास actually y equal to two x की वजह से जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, ए एक्स आएगा, एक्स और y equal to कितना आएगा, टू एक्स आएगा। Then इसके बाद देखिए अभी तो आपने जो c लिया था क्या था, देखिए कैसा था आपके पास में, आपके पास जो मैट्रिसेस था वन क्रॉस टू था, फिर आपने टू क्रॉस वन का एज अ सी मल्टीप्लाई किया था। अब आप टू क्रॉस टू ले लेते हैं, अगला मैट्रिसेस आप टू क्रॉस टू ले लेते हैं, है ना, यस टू क्रॉस टू। अगला मैट्रिसेस आप टू क्रॉस टू, पहला कितना आया था एक्स टू एक्स, तो टू क्रॉस टू लेने पर आपके पास में क्या ऑर्डर बनेगा, देखिए x two x x two x इस तरीके से। अगर अगला मैट्रिसेस आप टू क्रॉस थ्री ले लेते हैं तो देखिए किस तरीके का ऑर्डर जनरेट होगा, सी की मैट्रिक्स कैसी जनरेट होती है सॉल्व करने पर, x two x x two x x two x. तो मतलब आप क्या कह सकते हैं, आप कह सकते हैं कि जो सी आपके पास बनेगा वो किस फॉर्म में बनेगा, के कॉमा टू के बनेगा, या तो वो के टू के और के टू के बनेगा, ओके, या तो वो के टू के और के टू के, इस तरीके से आगे आप बढ़ाते जाइए तो मतलब बहुत सारी मैट्राइसेस आपको मिलेंगी, ओके, बहुत सारी मैट्राइसेस आपको मिलेंगी। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि given example of matrices A B such that A B equal to A C where A is non zero matrices but B is not equal to C. देखो जनरली आप लोगों को लगता है ना कि A into B equal to A into C है, ओके, तो ए से ए कैंसिल कर दिया और तब बी इक्वल टू सी हो जाएगा। देखो भाई बिल्कुल नहीं, ऐसा बिल्कुल भी, ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, ओके। तो आपके पास में कह रहा है कि given example A B C such that A B equal to A C but, but and A is non zero matrices, okay, और B is not equal to C. तो अगर बी और सी इक्वल नहीं है तब भी ए बी और ए सी इक्वल हो जाएंगे, ओके। तो यहाँ पर देखिए ये ए बी है, ये सी है, ये हमने ए बी निकाला और ये हमने ए सी निकाला। देखो ध्यान से, A B equal to A C है और उसके बाद बी जो है वो सी के इक्वल नहीं है, तो ये एक आप प्रॉपर्टी बना लो, क्या बना लो, एक आप प्रॉपर्टी बना लो कि if A B equal to A C, क्या बना लो, एक प्रॉपर्टी बना लो कि if A B equal to A C, ठीक है ना, A B equal to A C and A is not equal to zero, A जो है वो ज़ीरो मैट्रिक्स नहीं है, ए जो है जीरो मैट्रिक्स नहीं है, क्योंकि अगर ए जीरो मैट्रिक्स होता तो दोनों जीरो हो जाते, ठीक है ना, ए जीरो मैट्रिक्स नहीं है। उसके बाद भी कोई ज़रूरी नहीं है कि बी जो है सी के इक्वल हो, उसके बाद भी कोई ज़रूरी नहीं है कि जो बी है वो किसके इक्वल होगा, सी के इक्वल होगा, ऐसी कोई ज़रूरी बात नहीं है। तो इसको नोट कर लो। ओके फ्रेंड्स, तो इस लेक्चर को यहीं पर हम लोग एंड करते हैं और इसका जो है अगला लेक्चर हम बहुत ही जल्द आपके लिए लेकर के आएंगे। तब तक।